हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी अपने घर के टॉयलेट और bathroom का नया डिज़ाइन या रिनोवेशन करने के बारे में सोच रहे हो? तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। मैं हूं इंटीरियर डिज़ाइनर यश मकवाना और स्वागत है आपका अपने चैनल intick interior में। फ्रेंड, जब भी हमारे घर का टॉयलेट और bathroom का रिनोवेशन या नया डिज़ाइन करने के बारे में हम सोचते हैं तो सबसे पहला थॉट्स हमारे माइंड के अंदर उसमें लगने वाले टाइल्स और फिटिंग्स के बारे में आता है। लेकिन एक इंटीरियर डिज़ाइनर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बताऊं तो टाइल्स और फिटिंग से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है आपके टॉयलेट और bathroom का प्लानिंग। फ्रेंड, जनरली टॉयलेट और bathroom का प्लानिंग टू पार्ट्स के अंदर होता है। एक होता है आपका ड्राई एरिया और एक होता है वेट एरिया। ड्राई एरिया के अंदर जनरली आपका बेसिन और डब्ल्यूसी आएगा और वेट एरिया के अंदर आपका शावर एरिया आएगा। और ये दोनों ही एरिया को हम लोग ग्लास के पार्टीशन या शावर कर्टन से एक दूसरे से सेपरेट करते हैं। और दोनों ही एरिया के बीच में मीन्स के जो उसका फ्लोरिंग होता है उसके बीच में एक स्टेप दिया जाता है। इसके पीछे का प्रैक्टिकल लॉजिक ये है कि आपका जो शावर एरिया है उसका पानी आपके ड्राई एरिया में ना जाए तो आपका bathroom ज़्यादातर क्लीन रहेगा और आपके हाइजीन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये आपके लिए अच्छा है। आइए फ्रेंड्स, bathroom के यह खूबसूरत डिज़ाइन को देखते हैं और समझते हैं डिज़ाइन के कॉन्सेप्ट को। यहाँ से bathroom की एंट्री है और एंट्री करते ही आप जो ये एरिया देख रहे हो ये हमने एक चेंजिंग रूम और ड्रेसिंग रूम के पर्पज से बनाया हुआ है, जो आपको ये बिग मिरर देख के आइडिया आ गया होगा। मिरर के दोनों ही साइड हमने प्रोफाइल लाइट दी है, जिससे क्या होगा कि जब भी कोई पर्सन यहाँ पर रेडी होने के लिए आएगा या फिर मेकअप के लिए आएगा तो उसके ऊपर लाइट का फोकस होगा, जिससे कि उसको एक गुड वाइब्रेशन फील हो सके। मिरर के दोनों ही साइड मेकअप और रेडी होने के लिए जो छोटी-छोटी चीज़ें यूज होती है उसके लिए हमने शेल्फ दिए हैं और नीचे के साइड हमने डोर्स दिए हुए हैं। यहाँ पर एक वार्डरोब भी है जिसमें आप कुछ कपड़े और बाकी का सामान भी रख सकते हो। ऊपर की साइड सीलिंग में हमने एक ब्यूटीफुल लाइट हैंग की है और सीलिंग में भी हमने प्रोफाइल लाइट और कंसील लाइट दी हुई है। सीलिंग में आप देख सकते हो कि ये जो ब्लैक कलर का स्ट्रिप है वो डिजाइन में बहुत ही स्मार्ट दिखता है, जो मेटल का है और उसके ऊपर हमने मैट ब्लैक कलर का पाउडर कोटिंग करवाया हुआ है। यहाँ पर एक बेंच भी मल्टी यूज पर्पज से रखा हुआ है, जैसे कि अगर आपको मेकअप में या रेडी होने में टाइम लगता है तो आप यहाँ पर बैठकर कंफर्टेबली रेडी हो सकते हो। और कभी-कभी कुछ डिजाइनर कपड़े ऐसे भी होते हैं कि जो आप बैठकर ज़्यादा कंफर्टेबली चेंज कर सकते हो, या तो कभी आपको बाहर जाना है तो आपको क्या कि रेडी होने में टाइम लग सकता है, तो उस टाइम भी आप बैठकर आराम से कंफर्टेबली रेडी हो सकते हो। तो आप इस तरह से ये बेंच का मल्टी यूज कर सकते हो।
चेंजिंग रूम के आगे हमारा ड्राई एरिया है, जिसमें डब्ल्यूसी और बेसिन का अरेंजमेंट है। यह जो बेसिन है उसका टॉप वाइट कोरियन में बनाया है और टॉप के नीचे एक सेल्फ है जिसमें आप नैपकिन और टॉवेल जैसी चीज़ें रख सकते हो। सामने एक मिरर है और मिरर की ब्यूटी को इंक्रीज करने के लिए उसकी दोनों बाजुओं में वॉल लाइट सेट की है। मिरर की साइड में ये जो सेल्फ है वो ब्रश, हैंड वॉश जैसी रेगुलर चीज़ें रखने के लिए बनाया है। आपने नोटिस किया होगा कि बेसिन में जितने भी फिटिंग्स लगे हैं, जैसे कि tap, mirror frame, wall light के मेटल्स और सीलिंग में लगी हुई मेटल की स्ट्रिप, सब में मैट ब्लैक कलर का पाउडर कोटिंग किया है। और शावर एरिया में भी जो फिटिंग्स लगाए हैं वो भी सेम ब्लैक कलर के सिलेक्ट किए हैं, जो आप आगे थोड़ी देर में वीडियो में देखेंगे। यूज़ करने में कंफर्टेबल हो इस तरह से डब्ल्यूसी का प्लेसमेंट है। और उसके पीछे जो आप ब्लू कलर का स्टोन देख रहे हो ये ओनिक्स है और उसके बैक साइड लाइट का फिटिंग है, जो लाइट स्टोन में से पास होकर ओनिक्स स्टोन को और भी खूबसूरत बनाता है। ड्राई एरिया की सीलिंग में भी हैंगिंग लाइट के साथ प्रोफाइल लाइट का यूज़ किया है। यह साइड आप जो शावर एरिया देख रहे हो उसको हमने ग्लास के पार्टीशन और फ्लोरिंग में स्टेप देकर ड्राई एरिया से सेपरेट किया है। ग्लास के पार्टीशन में थीम के हिसाब से ब्लैक कलर की फ्रेम की फिटिंग करवाई है। शावर एरिया में बेसिक टैप, हैंड शावर और सीलिंग शावर है। साइड में नहाने में यूज़ होने वाली चीज़ें रखने के लिए सेल्फ है और यहाँ पर आप एक ब्यूटीफुल बाथ टब भी देख सकते हो। फिटिंग सब ब्लैक कलर के सिलेक्ट किए हैं और थोड़ा टाइल्स के बारे में भी समझ लेते हैं। ये bathroom में हमने जो टाइल्स फ्लोरिंग में यूज़ की है वही टाइल्स शावर एरिया की वॉल पर और एंट्री की वॉल पर भी कंटिन्यू किया है। और साइड वॉल पर जो टाइल्स है वो four feet by eight feet size की और सतवारियो टेक्सचर में बुक मैच टाइल्स है। बुक मैच में डिज़ाइन इस तरह से होती है कि जहां टाइल्स का जॉइंट आता है वहां पर से सेकंड टाइल्स की डिज़ाइन कंटिन्यू दिखे ऐसा मिरर टेक्सचर होता है, जो आप वीडियो में देख सकते हो। और जो दो टाइल्स का जॉइंट है वहाँ पर हमने प्रोफाइल लाइट सेट की है। आप देख सकते हो कि ये bathroom में कॉमन लाइट कहीं भी नहीं है। इवन सीलिंग में भी हमने पैनल और सरफेस लाइट के जगह पर प्रोफाइल लाइट यूज़ की है, जो डिज़ाइन में और दिखने में बहुत ही मॉडर्न और स्मार्ट दिखता है। तो यह था bathroom design के बारे में। आई होप आपको समझ आया होगा और इसके रिलेटेड कोई भी आपके माइंड में कंफ्यूजन या क्वेश्चन है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिए। वीडियो देखने के लिए आपका हृदय की गहराइयों से धन्यवाद।